बच्चों आप लोगों ने औ से अम तक तो सीखी लिया है आज हम सीखेंगे अह लिकना इससे पहले हम अ से अम एक बर रीट करेंगे ठीक है तो चलिए मेरे साथ आपको बोलना है अ से अनार आ से आ इसे इमली बड़ी इसे एक उसे उल्लू बड़े उसे उन रीशे रीशी एसे एल्बम एसे एना ओसे उकली आउसे आउरत अंसे अंगुठा इसके बाद आएगा अह स्टुडेंट आप लोगों ने अ लिखना तो सीखा है ना तो पहले हमें अ लिखना है और इसके बाजू में दो ऐसे सरकल बनाने है तो इससे हो जाएगा अह से क्या होगा देखो ये बच्चा यहाँ पे कैसे हस रहा है लाफिंग कर रहा है ना तो ऐसे ही हमें करना है तो ऐसे अ से अ होगा होता है तो चलिए यहाँ पर हम लिखना स्टार्ट करते हैं तो पहले यहाँ पर हम बनाएंगे एक हाफ सरकल अगें हाफ सरकल, स्लीपिंग लाइन, स्टेंडिंग लाइन, अगें स्लीपिंग लाइन, और दो सरकल ऐसे हो गया अहाँ फिर से लिखना है हाफ सरकल, अगें हाफ सरकल, स्लीपिंग लाइन, स्टेंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, और यहाँ पर सरकल अहाँ, अगें हाफ सरकल, हाफ सरकल, स्लीपिंग लाइन, स्टेंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन हाफ सर्कल, स्लीपिंग लाइन, स्टेंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, वो डॉट करना है ऐसे हम यहाँ पर लिखेंगे अगेन हाफ सर्कल, स्लीपिंग लाइन, स्टेंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, और दो डॉट बना है स्टुडेंट आपको बोल कर लिखना है ठीक है, स्लीपिंग लाइन, स्टेंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, और यह हो गया अहो, half circle, again half circle, sleeping line, standing line, again sleeping line, और यहाँ पर circle, half circle, half circle, sleeping line, standing line, sleeping line, और दो ड़ाट करना है ऐसे ही बच्चों हमें बोलकर लिखना है तो चलिए हम फिर से एक बार अ से अह तब रिवाइस करेंगे ठीक है? तो चलिए मेरे साथ फिर से बोलिए असे अनार, आसे आ, इसे इमली, बड़ी इसे एक उसे उल्लू, बड़े उसे उन रिशे रुशी, एसे एल्बम, एसे एन, ओसे ओखली, आउसे आउरत, अंग से अंगुठा, और अह तो बच्चों, हमें ऐसे ही हमारी नॉट्बूक में लिखना है और बोल के लिखना है, और लिखने की प्रैक्टिस करनी है ठीक है?